दोस्तों जातर घरों में लोग सुबह उठकर सबसे पहले एक गिलास पानी पीते हैं और उसके बाद कुई दूसरा काम करते हैं भारती और जपानी संस्क्रितियों सहीद कई संस्क्रितों यह परंपरा है कि किसी को अपने दिन के सुवाद खाली पेट से पानी पीकर करनी चाहिए हलाकि अपनी इस अच्छी आदत के कई फायदे वे भी नहीं जानते हैं डॉक्टर भी अब इसका समर्थन करते हैं क्योंकि इसके परिडाम सरूप होने वाले कई स्वासलाव हैं अगर आप भी इस आदत का पालन करना चाहते हैं तो आपको बता दे कि सुबह खाली पेट पानी पीने से कई तरह की बिमारियों पर काबुक किया जा सकता है खाली पेट पानी पीने से सरीर की सारी गंदगी साफ हो जाती है और खून साफ हो जाता है वैसे तो एक सक्स को सुबह उठकर लगबग चार से पांच गिलास पानी पीना चाहिए लेकिन आप इस आदत को डालने के सोच रहें तो सुरुवाद एक या दो गिलास से कर सकते हैं खाली पेट पानी पीने का पहला और सबसे महतपूर लाब यह है कि यह आथों को साप करने में मदद कर सकता है खाली पेट पानी पीने से मल त्याग में आसानी होती है खाली पेट पानी पीने का एक और उत्कृष लाब यह है कि सरीर से बिभिन विस्ताक प्रदासों को बाहर निकाले में मदद कर सकता है इस प्रकार यह खुद को डिटाक्सिफाई करने में मदद कर सकता है ऐसा करने से सरीर की साफाई हो सकती है तोचा की गुडवता में सुधार हो सकता और चेहरे पर चमक भी आ सकती है डॉक्टर्स बताते हैं कि रिसर्च में यह पता चला है कि परियापत पानी नव पीने माले लोगों को सिर्दत की समस्या भी हो जाती है खाली पेट एक गिलस पानी सिर्दत से बचने में मदद कर सकता है पानी पीने के सबसे महत्पूर लाबों में से एक यह चया पचय के लिए बहुत अच्छा है यह सरीर के चया पचय को तेजी से चला सकता है जिसके परिडाम सरूप कैलोरी को उरजा में तेजी से परिवर्दित किया जा सकता है खाली पिट पानी पीने से तीन तरह से वजन कम करने में मदद मिल सकती है सबसे पहले यह बीना किसी कैलोरी के खफ़त के सुबह सरीर को तरो ताजा करता है इसका मतलब है कि सरीर मजूदा कैलोरी को तेजी से उभोग करता रहा है और इस तरह व्यक्ति अधिक सक्रिय महसूस करता है भोजन से पहले पानी पीने से भोजन में खफत होने वाली कैलोरी के संख्या भी कम हो सकती है क्योंकि व्यक्ति के भूख कम लगती है इसके अलावा पानी चया पचय को बढ़ाता है जिसका अर्थ यह है कि खफत कैलोरी असानी से उर्जय में परिवर्टित हो जाती है खाली पेट, पानी, पीना तुचा के लिए दो तरह से अच्छा हो सकता है सबसे पहले यह सरीर में विसाक्त परदातों को बाहर निकालता है जिसमें जुरिया जैसे समस्याय हो सकती है इसके अलावा निर्जली करण तुचा के च्छिद्रों को बना सकता है जो सभी प्रकार के गंदगी करणों को इकठा कर सकता है और पीने का पानी किसी को इससे बचने में मदद कर सकता है